नमः शिवाय। हिंदी लिटरेचर के अंतर्गत टिकट एल्बम कहानी हम पढ़ रहे हैं। पिछले वीडियो में इस कहानी के कुछ अंशों को पढ़ा था। आज हम आगे पढ़ेंगे। पेज नंबर 62। उस दिन शाम उसने जैसे तय कर लिया था, वह नागराजन के घर गया। अब कोई कितना अपमान सहे। नागराजन के हाथ अचानक एक एल्बम लगा है। बस यही ना, वह क्या जाने टिकट कैसे जमा किए जाते हैं, एक एक टिकट की क्या कीमत होती है, वह भला क्या समझे। सोचता होगा टिकट जितना बड़ा होगा वह उतना ही कीमती होगा, या फिर सोचता होगा बड़े देश का टिकट कीमती होगा, वह भला क्या समझे। उसके पास जितने भी फालतू टिकट है उन्हें टरकाकर उससे अच्छे टिकट झाड़ लेगा। कितने को तो यूँ उसने यूँ ही उल्लू बनाया है, कितनी चालबाजी करनी पड़ती है। नागराजन भला किस खेत की मूली है। राजप्पा उस दिन यह तय कर लिया था कि वह नागर नागराजन के घर जाएगा और जितने भी उसके पास फालतू टिकट है उन्हें वह कैसे भी नागराजन को देकर नागराजन के अच्छे टिकट उसके बदले ले लेगा। और वह रास्ते में यह सोचते हुए जाता है कि नागराजन के हाथ एक नया एल्बम ही तो लगा है, वह यह कभी नहीं जान पाएगा कि टिकट कैसे जमा किए जाते हैं या फिर एक एक टिकट की क्या कीमत होती है। वह यही सोचता होगा कि जितना बड़ा टिकट होगा उतनी बड़ी उतना ही उस टिकट का कीमत होगा, या फिर जितने बड़े देश का टिकट होगा उतना ही कीमती होगा। उसने बहुत लोगों को ऐसे ही उल्लू बनाकर अपने टिकट इकट्ठा किए थे। तो फिर नागराजन किस खेत का मूली है, वह उसे भी आसानी से उल्लू बनाकर अपने फालतू टिकटों के बदले उससे अच्छे टिकट ले लेगा। आगे राजप्पा नागराजन के घर पहुंचकर ऊपर गया। चूँकि वह अक्सर आया जाया करता था सो किसी ने नहीं टोका। ऊपर पहुंचकर वह नागराजन की मेज के पास पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। कुछ देर बाद नागराजन की बहन कामाक्षी ऊपर आई। राजप्पा नागराजन के घर पहुंचा। वह अक्सर उसके घर आया जाया करता था, इसलिए उसने उसे किसी ने नहीं टोका। वह सीधे नागराजन के कमरे में गया और मेज के पास पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। कुछ देर बाद नागराजन की बहन कामाक्षी ऊपर आती है। भैया शहर गया है। अरे हाँ, तुमने भैया का एल्बम देखा? उसने पूछा।
हूँ। राजप्पा को हाँ कहने में हेकड़ी हो रही थी। बहुत सुंदर एल्बम है ना? सुना है स्कूल भर में किसी के पास इतना बड़ा एल्बम नहीं है। तुमसे किसने कहा? भैया ने। वह कुढ़ गया। कामाक्षी ऊपर आती है, कामाक्षी पूछती है, बताती है कि भैया जो नागराजन है वह शहर गया है। फिर उससे पूछती है कि तुमने नागराजन का एल्बम देखा है? राजप्पा बहुत ही हेकड़ी के साथ कहता है हूँ। हाँ कहने में बहुत ही हेकड़ी हो रही थी। फिर वह बताती है कि उसका जो एल्बम है नागराजन का वो बहुत ही सुंदर है ना, और मैंने ये भी सुना है कि स्कूल में किसी के पास भी इतना बड़ा एल्बम नहीं है। इस पर नागराजन उससे पूछता है कि तुम्हें किसने बताया? तो वह बोलती है स्वयं नागराजन ने। वह कुड़ गया। फिर बोलता है बड़े से क्या मतलब हुआ? आकार में बड़ा हुआ तो एल्बम बड़ा हो गया। उसकी चिड़चिड़ाहट साफ थी। वह चिढ़कर बोलता है कि बड़ा होने से क्या मतलब होता है? आकार में बड़े होने से कोई चीज़ अच्छा तो नहीं हो जाता? एल्बम बड़ा तो नहीं हो जाएगा? कामाक्षी कुछ देर तक वहीं रही, फिर नीचे चली गई। राजप्पा मेज पर बिखरी किताबों को टटोलने लगा। अचानक उसका हाथ दराज के ताले से टकरा गया। उसने ताले को खींचकर देखा, बंद था। क्यों ना उसे खोलकर देख लिया जाए। मेज पर उसने मेज पर से उसने चाबी ढूंढ निकाली। कमाक्षी वहां पर थोड़ी देर तक रुकी रही, फिर वह चली गई। राजप्पा मेज पर बिखरी किताबों को देखने लगा। तभी उसका हाथ दराज के ताले से टकरा जाता है। वह ताले को खींचकर देखता है, ताला बंद था। उसके मन में यह होता कि क्यों ना एक बार वह ताला खोलकर देख ले, और मेज पर से उसने चाबी ढूंढ निकाली। सीढ़ियों के पास जाकर उसने एक बार झांक कर देखा, फिर जल्दी में दराज खोली। एल्बम ऊपर ही रखा हुआ था। पहला पृष्ठ खोला, उन वाक्यों को उसने दोबारा पढ़ा। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। एल्बम को झट कमीज के नीचे खोस लिया और दराज बंद कर दिया। सीढ़ियां उतरकर घर की ओर भागा। वह मेज पर से चाबी उठा लेता है और फिर सीढ़ियों के पास जाकर एक बार झांक कर आता है कि कोई आ तो नहीं रहा है। उसके बाद वह दराज खोलता है। दराज में ऊपर ही एल्बम रखा हुआ था। उसका पृष्ठ, पहला पृष्ठ खोलता है और उन वाक्यों को पढ़ता है जो उसके पहले पृष्ठ पे उस एल्बम पर लिखा था। उसका जो दिल था वो बहुत तेज़ी से धड़कने लगा। उसने क्या किया, एल्बम को झट अपने कमीज के नीचे खोस लेता है और दराज बंद कर देता है। फिर सीढ़ियाँ उतरकर घर की ओर भाग जाता है। घर जाकर सीधा पुस्तक की अलमारी के पास गया और पीछे की ओर एल्बम छिपा दिया। उसने बाहर आकर झांका, पूरा शरीर जैसे जलने लगा था, गला सूख रहा था और चेहरा तमतमाने लगा था। वह सीधे अपने घर पहुंचता है और पुस्तक की अलमारी के पास जाता है और पुस्तक अलमारी के पीछे उस एल्बम को छिपा देता है। फिर उसके बाद वह बाहर आकर झांकता है। उसका पूरे शरीर में जैसे लगता है जलन हो रहा है। उसका गला सूख जाता है और चेहरा तमतमाने लगता है। रात आठ बजे अप्पू आया। हाथ पाँव हिलाकर उसने पूरी बात कह सुनाई। सुना, तुमने नागराजन का एल्बम खो गया। हम दोनों शहर गए हुए थे। लौट कर देखा तो एल्बम गायब। राजप्पा चुप रहा। उसने अप्पू को किसी तरह टाला। उसके जाते ही उसने झट कमरे का दरवाज़ा भिड़ा लिया और अलमारी के पीछे से एल्बम निकाल कर देखा। उसे फिर छिपा दिया। डर था कहीं कोई देख न ले। रात आठ बजे के करीब अप्पू उसके घर आता है और वह पूरी कहानी बताता है कि जब वह और नागराजन शहर गए थे और वहाँ से जब लौट कर देखते हैं तो नागराजन का जो एल्बम है वह गायब हो गया है। नागराजन कुछ नहीं बोलता है, जैसे तैसे वह अप्पू को टालता है और जैसे ही अप्पू जाता है वह अपने कमरे में आता है। कमरे का दरवाज़ा बंद करके अलमारी के पीछे से एल्बम निकालता है, उसे देखता है और फिर उसे छिपा देता है क्योंकि उसे डर था कि कहीं कोई देख न ले। रात में खाना नहीं खाया, पेट जैसे भरा हुआ था। सारा घर चिंतित हो गया, उसका चेहरा भयानक हो गया था। रात में राजप्पा डर के मारे खाना भी नहीं खाया। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसका पेट भरा हुआ है। घर के सारे लोग चिंतित हो गए, उसका चेहरा भी भयानक जैसा लग रहा था। रात उसने सोने की कोशिश की पर नींद नहीं आई। एल्बम सिरहाने तकिए के नीचे रखकर सो गया। रात में उसे नींद भी नहीं आई। एल्बम को वह तकिए के नीचे रखकर सो गया। सुबह अप्पू दोबारा आया। राजप्पा तब भी बिस्तर पर बैठा था। अप्पू सुबह नागराजन के घर होकर कल तुम उसके घर गए थे? अप्पू ने पूछा। अप्पू फिर सुबह आता है। उस समय तक राजप्पा भी बिस्तर पर ही बैठा था। अप्पू सुबह नागराजन के घर से होकर आया था। अप्पू उससे पूछता है कि कल तुम नागराजन के घर गए थे? राजप्पा की सास जैसे ऊपर की ऊपर और नीचे के नीचे रह गई। फिर सिर हिला दिया। वह जिस तरह चाहे सोच ले। जैसे ही वह सुनता है कि अप्पू उससे पूछता है कि तुम नागराजन के घर कल गए थे, यह सुनते ही उसकी जो सास थी वह एकदम से ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे रह गई। फिर वह सिर हिला देता है, सोचता है जो चाहे वह सोच ले। कामाक्षी ने कहा था हमारे जाने के बाद खाली तुम वहाँ आए थे। अप्पू बोला। राजप्पा को समझते देर नहीं लगी कि अब सब उस पर शक करने लगे हैं। कामाक्षी बताती है कि जब वे दोनों शहर गए थे तो सिर्फ राजप्पा ही नागराजन के घर आया था और राजप्पा को यह समझते देर नहीं लगी कि अब सारा जो शक है उसकी ओर आने लगा है। कल रात से नागराजन लगातार रोए जा रहा है। उसके पापा शायद पुलिस को खबर दे, अप्पू ने फिर कहा। राजप्पा फिर भी चुप रहा। राजप्पा फिर भी चुप रहता है जब नागरा, जब अप्पू यह बताता है कि नागराजन कल से रोए जा रहा है और शायद उसके पापा जो है अब पुलिस को खबर देंगे। उसके पापा डीएसपी के दफ्तर में ही तो काम करते हैं, बस वह पलक झपक झपक दें और पुलिस की फौज हाजिर। अप्पू जैसे आग में घी डाल रहा था। अप्पू बताता है कि नागराजन के जो पिताजी हैं वह डीएसपी के दफ्तर में ही काम करते हैं। अगर वह पलक झपका दे तो पुलिस की फौज हाजिर हो जाएगी एल्बम खोजने के लिए। यह तो भला हुआ कि अप्पू का भाई उसे ढूंढता हुआ आ गया और अप्पू चलता बना। अप्पू समय राजप्पा को यह सब बता रहा था कि तभी उसका भाई जो है उसे ढूंढते हुए आ जाता है और अप्पू वहाँ से चला जाता है। राजप्पा के पापा दफ्तर चले गए थे। बाहर का किवाड़ बंद था। राजप्पा अभी तक बिस्तर पर बैठा हुआ था। आधा घंटा गुजर गया, वह उसी तरह बैठा रहा। राजप्पा के पापा दफ्तर चले जाते हैं। बाहर का किवाड़ वैसे ही बंद था। राजप्पा अभी तक अपने बिस्तर से उठा नहीं था। आधा घंटा ऐसे ही गुजर गया और वह उसी तरह बैठा रहा। तभी बाहर की सांकल बजी। तभी बाहर की, बाहर से घंटी बजी। पुलिस, राजप्पा बुदबुदाया। जैसे ही वह आवाज़ सुनता है दरवाज़ा खटखटाने की, उसे लगता है कि पुलिस आ गई। भीतर सांकल लगी थी। दरवाज़ा खटकने की आवाज़ तेज हो गई। राजप्पा ने तकिए के नीचे से एल्बम उठाया और ऊपर भागा। अलमारी के पीछे छिपा दे? नहीं, पुलिस ने अगर तलाश ली तो पकड़ा जाएगा। एल्बम को कमीज के नीचे छिपाकर वह नीचे आ गया। बाहर का दरवाज़ा अब भी बज रहा था। कौन है? अरे दरवाज़ा क्यों नहीं खोलता? अम्मा भीतर से चिल्लाई। थोड़ी देर हुई तो अम्मा खुद ही उठकर चली आएँगी। वह क्या करता, उसे लगता है कि पुलिस है और यह सोचते ही वह तकिए के नीचे से एल्बम उठाता है और ऊपर भागता है और सोचता है कि एल्बम को अलमारी के पीछे छिपा दे। फिर बोलता है कि नहीं, अगर पुलिस तलाशी लेगी तो वह पकड़ लेगा। फिर वह एल्बम को कमीज के नीचे छिपाकर नीचे आ गया। दरवाज़ा अभी भी बज रहा, बाहर का दरवाज़ा अभी बज रहा था, यानी कोई खटखटाया जा रहा था। भीतर से अम्मा चिल्लाती है कि कौन है, अरे दरवाज़ा क्यों नहीं खोलता? थोड़ी देर हुई तो अम्मा खुद ही उठकर चली आएँगी। आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के अंशों को पढ़ेंगे। नमः शिवाय।